थोड़ा मायूस होता हूँ पर नाराज नहीं, संभलने सा लगता हूँ पर बर्बाद नहीं। यही लाइन मुझे ध्यान आ रही है जब इस बार मैंने IBPS Clerk के वैकेंसीज देखी। उम्मीदें तो बहुत थी कि बम्पर वैकेंसीज रहने वाली हैं। थोड़ी मायूसी हुई जब देखे मैंने 4045 वैकेंसीज। हालांकि हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि आ, फाइनल आ, जो इसकी वैकेंसीज आएंगी वो थोड़ी सी इंक्रीज होंगी, बट ये भी मैं आपको आ, बता देता हूँ कि बहुत ज़्यादा अगर हम उम्मीद लेके चलें कि दस हज़ार बारह हज़ार ऐसे कुछ वैकेंसीज आने वाली हैं तो मुझे आ, अभी तक ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूं कि आ, अभी तक 2014 से अभी तक जो वैकेंसीज आई हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी रही हैं और कैसे कैसे ये वैकेंसीज बढ़ी हैं या घटी हैं, उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देता हूं। तो 2014, 2015 और 2016 ये तो बहुत ही बेहतरीन साल था सभी के लिए, क्योंकि ज़बरदस्त वैकेंसीज आई थी इन तीन सालों में। उसके बाद से हमें अभी तक ऐसा कुछ बड़ा नंबर जो 15,000, 16,000 देखने को नहीं मिला है। हालांकि अगर आप देखो तो 2019 से लेके 21 के बीच में भी मैं ऐसे कहूंगा कि एक छोटा सा हमारा गोल्डन पीरियड काइंड ऑफ रहा था जिसमें वैकेंसीज ठीक ठाक क्वांटिटी में आ गई थी। ये फाइनल वैकेंसीज थी। एक्चुअली में इन साल में भी इवन 2000 अगर मैं कहूँ 22 में भी थोड़ी वैकेंसीज कम रिपोर्ट की गई थी, लेकिन जब फाइनल रिक्रूटमेंट होता है उसके बाद देखो एक अप्रैल को क्या करते हैं, हर बैंक अपनी फाइनल जो उनके पास वैकेंसीज होती हैं उसे रिपोर्ट करते हैं। तो एक अप्रैल तो अब दो अब तो 2024 में रिपोर्ट करेंगे, तो तब तक हमारा एग्जाम भी हो चुका होगा, रिजल्ट भी आ चुका होगा, तो तब जाके जो फाइनल उनको जितने नंबर ऑफ क्लर्क की रिक्वायरमेंट होती है वो वो रिपोर्ट करेंगे। तो ये बढ़ती रहती हैं फाइनल रिजल्ट आने तक, इवन फाइनल रिक्रूटमेंट तक भी ये बढ़ती ही रहती हैं। बट इस बार जो ये वैकेंसीज इन्होंने दी हैं 4045, अब इसमें मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये 2000 तक बढ़ जाए, बट वही है ना, एक पिंच ऑफ सॉल्ट की तरह इसे लेना, ये भी हो सकता है कि सिर्फ 400-500 ही बढ़े, क्योंकि ये हम लोग डिसाइड नहीं कर सकते। मेरी एक बात हुई जो IBPS में एक ऑफिसर हैं, तो उनसे मेरी इस बारे में कुछ बात हुई थी, तो वो कह रहे थे कि इवन हम लोग भी थोड़ा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस बार थोड़ी सी वैकेंसीज बढ़ेंगी, बट काफ़ी कम वैकेंसीज रिपोर्ट की गई हैं। तो ये तो हमारे हाथ में है नहीं अब कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी होने वाली है, और ना कोई बता सकता है एग्जैक्टली कि कितनी बढ़ेंगी या इतनी ही रहेंगी, कोई नहीं बता सकता। हाँ, इतना तो श्योर है कि थोड़ा बहुत बढ़ने वाला है, क्योंकि जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि आ, सात बैंकों ने अभी पार्टिसिपेट नहीं किया है आ, इसमें, तो वो आने वाले टाइम पे ज़रूर अपनी जो वैकेंसीज हैं वो रजिस्टर कराएंगे, क्योंकि हर बार ऐसा होता है कि इवन आपने आरआरबी में भी देखा था कि काफ़ी बैंक ने रिपोर्ट नहीं की थी, बट उसके बाद भी थोड़ी सी बढ़ी, बहुत हाई मार्जिन में तो नहीं बढ़ी लेकिन थोड़ी सी बढ़ी। तो वही हम मान के चल रहे हैं कि इस बार भी लगभग 6000 के लगभग ये आंकड़ा जा सकता है। लेकिन फिर भी मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ जो ये वैकेंसीज आई हैं। अब क्या किया जाए? क्या हम सिर्फ इन वैकेंसीज, क्योंकि ये कम है तो सिर्फ बैठ जाएं? बिल्कुल भी नहीं। हमें अब अपनी तैयारी और स्पीड अप करनी है। जितनी स्पीड से हम चल रहे थे अब हमें उसको डबल स्पीड कर देनी। यानी अगर आप पहले चार घंटे पढ़ रहे थे तो अब उसे आठ घंटे कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो उसका बेनिफिट मैं आपको बताता हूँ। इवन IBPS आरआरबी के नोटिफिकेशन से पहले मैं सब बच्चों को कह रहा था प्री और मेंस की तैयारी करो। आज भी मैं सब बच्चों को कहूंगा और हर वीडियो में मैं कहता हूं प्री और मेंस की तैयारी साथ साथ करनी है। उसका रीजन क्या है? अब जिनकी मेंस की तैयारी हो गई, देखो उनको कितना बेनिफिट होने वाला है। IBPS Clerk का वो पेपर देंगे, उस समय आरआरबी मेंस चल रहा होगा, तो वो तैयारी किसकी करे? जो प्री प्री के बारे में सोच रहा होगा मेंस की तैयारी कब करेगा? इसीलिए मैं कहता हूं प्री और मेंस को साथ लेके चलना है। सिलेक्शन यहीं से होगा, प्री और मेंस दोनों को साथ लेके ही सिलेक्शन हो सकता। अब मान लो कोई बच्चा सिर्फ IBPS Clerk के बारे में सोच रहा था, वो IBPS Clerk की प्री की तैयारी कर रहा है। अब जब मेंस आएगा तब तक IBPS पीओ का प्री स्टार्ट हो जाएगा, तो वो किसकी Preparation करे, IBPS पीओ के प्री की या IBPS Clerk के मेंस की? तो ये कंफ्यूजन तो बना ही रहेगा हमेशा। इसीलिए आप जब भी Preparation कर रहे हो प्री और मेंस दोनों को साथ लेके चलना है। और आई एग्जाम भी आपके सफर में साथ है। प्लीज आप हमारा सुपर पैक चेकआउट कीजिए, आपको इसमें क्रिस्प कंटेंट मिलेगा, टू the point जो आपके सब्जेक्ट हैं, जो टॉपिक्स हैं, जो रेलिवेंट हैं एग्जाम से, सिर्फ वही आपको पढ़ाया जाएगा। जबरदस्ती की टॉपिक भर भर के आपको यहाँ पे नहीं पढ़ाया जाएगा। इवन जो हमारे वीडियोस हैं वो आप देखो शॉर्ट हैं, क्रिस्प हैं, टू द पॉइंट है। उसके अलावा डेली सुपर पैक में हमारे आपको डेली डाउट सेशन मिलेगा, यानी जो बच्चे चाहे स्टार्ट कर रहे हैं या फिर उनकी Preparation पहले भी हो चुकी है बट स्टिल जब वो मॉक देते हैं तो उनमें जो उनकी क्वेरीज होती हैं उन्हें रिजॉल्व करने वाला कोई नहीं है, तो आप हमारे सुपर पैक को ज़रूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं बता चुका हूँ डेली आपके डाउट सेशन होंगे। तो प्लीज़ अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कीजिए, उसके साथ साथ जहाँ पर भी आपकी हेल्प हो सकती है आई एग्जाम भी आपके साथ है। Till then, thank you very much and please do like, share and subscribe. Thanks a lot.